कुणाल खेमू के निर्देशन में बनी पहली फिल्म Madgaon Express शुक्रवार को रिलीज हुई और कुछ समय बाद सिनेमाघरों में एक पारिवारिक कॉमेडी फिल्म देखने को मिली। ट्रेलर को भी अच्छा रिस्पॉन्स मिला था, हालांकि फिल्म की शुरुआत फीकी नजर आ रही है। फिल्म भी एक छोटी फिल्म है और इसलिए इससे बड़ी ओपनिंग की उम्मीद भी नहीं थी। शुरुआती अनुमान के मुताबिक पहले दिन Madgaon Express ने सैकनिलक के मुताबिक एक दशमलव पाँच शून्य करोड़ रुपए की कमाई की है। इसे स्वातंत्र्य वीर सावरकर पर थोड़ी बढ़त हासिल है, जिसने एक दशमलव शून्य पाँच करोड़ रुपए कमाए थे। हालांकि ट्रेड इसे एक फिल्म के लिए कम शुरुआत मानता है, क्योंकि ऐसी फिल्म जो कॉमेडी और मनोरंजन शैली में है, के लिए अधिक भीड़ की उम्मीद है। महाराष्ट्र और गुजरात में इसके अच्छा प्रदर्शन करने की उम्मीद है। हालांकि राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, बिहार जैसे क्षेत्रों में इसकी संभावना नहीं है। महामारी के बाद इस तरह की छोटी फिल्में वास्तव में सिनेमाघरों में अच्छा प्रदर्शन नहीं कर रही हैं। इसे ध्यान में रखते हुए व्यापार के हिसाब से यह अभी भी एक अच्छी शुरुआत है और कोई केवल यह आशा कर सकता है कि सकारात्मक प्रचार के माध्यम से Madgaon Express शनिवार और रविवार को सिनेमाघरों में अधिक दर्शक जुटाने में कामयाब रहेगी। इस फिल्म को इस समय सिद्धार्थ मल्होत्रा की योद्धा से प्रतिस्पर्धा का सामना करना पड़ रहा है, जो पिछले हफ्ते रिलीज हुई थी और अच्छी कमाई कर रही है। दोस्तों, आप हमारे चैनल की पहली बार वीडियो देख रहे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को पूरा देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद। मिलते हैं आप लोगों से और एक नया वीडियो के साथ।